हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे एग्जाम्पल नंबर 8 क्या कह रहा है देखो, सेम कंडीशन है, बस आपको बोथ साइड क्या लेना है, लॉग लेना है। तो ले लेते हैं हम फिर से, taking make both side, log x की पावर p y की power q equals to x log x plus y और इसकी पावर p प्लस q। क्या होगा, पावर आगे आ जाएगी। अब देखो यहाँ देखना, यहाँ पर ये log m into log n है, तो पहले इन दोनों को सेपरेट करो, ठीक है। इधर देखो x प्लस वाई और पावर में p प्लस q। अब पावर आगे लगने वाली प्रॉपर्टी लगाओ, p log x q log y और यहाँ पर p plus q log x plus y, ठीक है। अब log लगा देते हैं बोथ साइड, है ना, सॉरी डिफरेंशिएट कर देते हैं, differentiate both side with respect to x, क्योंकि नीचे dx चाहिए अपन। अब देखो कैसे लेंगे, देखो p एज अ कांस्टेंट है ना, तो log x का DIFFERENTIATION क्या होगा, ओनली वन बाय x और x का one, q as it is constant है, log y का क्या होगा वन अपॉन y और y का क्या होगा y डैश। इधर देखो p प्लस q ये दोनों कांस्टेंट है, केवल log x प्लस y का होगा तो one upon x plus y, x का वन और y का y डैश। यहां तक समझ में आ गया। अब सॉल्व करना है अपन को ना। अब देखो आप क्या क्या बच गया आपके पास, p अपॉन x बच गया एक तो, ठीक है, plus q upon y dot y dash बच गया, ठीक है, p प्लस q और वन प्लस y डैश और अपॉन में क्या है आपके पास x प्लस y, ठीक है। अब आपको क्या करना है, y डैश वाली वैल्यू सेपरेट करनी है, कुल मिला के यही कंसेप्ट है। अब देखो y डैश वैल्यू कहाँ है, ये रही आपके पास, q upon y y dash. अब ये वाली वैल्यू को क्या करें, पहले इसको क्या करना पड़ेगा, ओपन कर लेते हैं इस पूरी वैल्यू को ना, या फिर ऐसा कर लो p प्लस क्यू को पहले वन से मल्टीप्लाई करो, मतलब x प्लस वाई है ना, ये वन के भी नीचे है और y डैश के भी नीचे है। तो देखो p प्लस क्यू को पहले वन से मल्टीप्लाई किया और अपॉन में x प्लस वाई, फिर p प्लस क्यू को y डैश से मल्टीप्लाई किया और फिर अपॉन में x प्लस वाई, ऐसा कर सकते हैं ना अपन, ठीक है। अब इस वाली वैल्यू को उठा के आप इस साइड ले आओ ना, देखो आ, ये है q upon y dot y dash, negative का p प्लस q Y dash upon x plus y equals to, इधर देखो p plus q upon में x plus y है, ये तो ये वाली वैल्यू, और ये वाली वैल्यू उठ के इधर आ जाएगी। ध्यान रखना मैंने इसकी जगह ही लिखा है ये वाला वैल्यू, तो ये दो इक्वल नहीं है, एक इक्वल है। इसके साथ मैं ये इक्वल मान के चल रहा हूँ ना, तो इस वैल्यू को बिल्कुल इस साइड लेके आ गया मैं, इस तरफ वाली वैल्यू के साथ, और इसको उठा के इधर ले आऊंगा तो माइनस का पी अपॉन एक्स। अब वाई डैश कॉमन ले लो, वाई डैश कॉमन लिया तो अपने क्या बचा, क्यू अपॉन वाई बचा, नेगेटिव पी प्लस क्यू और अपॉन में एक्स प्लस वाई बचा, equals to p plus q upon x plus y minus p upon x. बताओ यहां तक सबको समझ में आ गया क्या? क्या करें, अब इसको उठा लेते हैं अपन और ले चलते हैं ऊपर। चलिए अब क्या करेंगे, सेपरेट करो, q x plus y minus y p plus q, LCM लिया है सिंपली, है ना, यहां भी यही करो, x p plus q minus p plus y upon में एक्स, एक्स प्लस वाई। अब ध्यान देना x plus y x plus y ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, वाई और एक्स नहीं होगा। ओपन करो, q x plus q y minus p y minus q y upon में कौन है, वाई। ठीक है, वैसे मैं वाई को इससे सेपरेट करके कट भी कर सकता था, चलो ठीक है। आ, ये हो गया p x plus q x minus p x minus p y upon में एक्स। अब देखो कुछ कट रहा है कि यहाँ तो कैंसिल आउट हो गया है और यहाँ भी ये कैंसिल आउट हो गया है। अब देखो क्या बचा है, यहाँ बचा q x minus p y upon में वाई, और यहाँ बचा q x minus p y upon में एक्स। अब देखो ये ऊपर वाली वैल्यू कैंसिल आउट हो गई, क्या बचा फाइनली, मैं यहीं लिख देता हूँ, देखो y dash multiply one upon y equals to one upon x, उसको उधर भेज दें तो d y upon d x का वैल्यू वाई अपॉन एक्स हो जाएगा क्या, ये हो गया आपका हैंस प्रूफ्ड, ये तो लाना था अपन को, क्लियर है यहाँ पे। So this is complete example number 8।